हेलो फ्रेंज एक बार फिर से सवागे ते आपका आज की एक और गोल्ड एनेलाईस इस वीडियो में दोस्तो आज हमें गोल्ड में एक काफी अच्छा सा सिंपल सा रसिस्टेंस एरिया दिखाई दे रहा है जिस एरिया को मार्केट अभी रिस्वेक्ट करता हुआ नजार आ अभी रसिस्टेंस पर ही ट्रेड कर रहा है तो कौन सा रसिस्टेंस है कहां पर हम रसिस्टेंस एंड सपोर्ट आज मार कर सकते हैं किस तरीके से हम कनफर्मेशन ले सकते हैं इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा साथी साथ हम समझने बाले है कल हमने गोल्ड में कहां support resistance मार किया था, किस तरीके से analyze किया था, और market ने कैसे trade किया है, तो वीडियो को पूरा देखेगा आपको इस वीडियो से एक knowledge मिलेगा live market में हमें किस तरीके से support resistance को मार करना होता है, किस तरीके से confirmation लेना होता है, तो चलिए वीडियो को start करते हैं, friends, सबसे पहले हम देखना चाहेंगे, कल के दिन हमने 15 मिट के time frame में कैसे analyze किया था, किस तरीके से support और resistance मार किया था, दोस्तों, कल का जो हमारा analyze था, बहुत simple से analyze था, काफी अच्छा setup हमें दिखाए दे रहा था, कौन से setup था, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देखो, कल यहाँ पे सबसे पहले थो, हमने एक support area मार किया था, यह काफी अच्छा support जो की previous time market ने बहुत अच्छे से support पिया, इसी के साथ साथ यहाँ पे हमने देखा, एक trend line, आपको एक trend line यहाँ पे नज़र आएगा, जिसको market ने बहुत अच्छे से respect किया है, ध्यान से देखो, resistance लिया, resistance लिया, खीक है, अब यहाँ पे, अगर आप देखेंगे, आपको एक pattern जैसा भी यहाँ पे दिखाए देगा, कल हमने यहाँ पे देखा, एक triangle pattern दिखाए दे रहा है, और इस pattern को market ने breakout किया, retest किया, और retest करने के बाद देखो, कल के दिन market ने इस level का एक high लगाया, और यहीं इसे rejection आ रहा था, क्या, यहीं इसे rejection आ रहा था, अब यहाँ पे जैसे market यहाँ से fall कर रहा था, हमने एक support मार किया था, कौन सा support मार किया था, मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, यह जो यहाँ पे previous time market का एक resistance एरिया था, यह वाला यहाँ पे हमने as a support मार किया था, ठीक है, ध्यान से देखो, यह था हमारा एक support एरिया, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, market ने जब इस level का यहाँ से rejection कर रहा था, उसी time पे हमने यह support मार कर लिया था, यह support क्यों मार किया था, क्योंकि previous time market ने इस level को resistance लिया, साथ मैं मैं आपसे बोला था, यह हमारी trend line का wave का एक resistance एरिया है, तो high probability है कि market इस level को यहाँ से support लेने आए, breakout हुआ, breakout को बाद यहाँ से retest करें, retest करने के बाद हो सकता है, एक नया high लगाए, और आप देख सकते हैं accurate market ने, कल जो हमने resistance मार किया था, इसी level को यहाँ से resistance की तरह respect किया, और यहीं से देखो bullishness हो किया है, कल जो यहाँ से हमने analyze किया था, इस image को आपके साथ, telegram channel पर भी share कर दिया था, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यह दिखिए, यह resistance जो हमने मार किया था, हमारी trend line का wave का resistance, आपके साथ telegram channel पर share कर दिया था, साथ में यह pattern भी आप यहाँ पर दिख पाएंगे, जब market यहाँ से rejection कर रहा था, उसी time पर हमने यह resistance मार करके दे दिया था, ताकि आप भी इस तरीके से अपना perfect analyze कर पाएं, और देखो accurate market ने इसी level को resistance लिया, फिर यहीं से दिखो market ने high लगाया है, तो आई होप आपने भी इस image को देखकर, कल के दिन अपना एक simple analyze किया होगा, जैसे कि यहाँ पर drawing में भी आप देख सकते हैं, कल की वीडियो का thumbnail में, तो टिड़स जो भी हमारा daily basis का एक simple analyze होता है, जो भी हम support resistance areas मार करते हैं, आपके साथ मैं telegram channel पर share कर देता हूँ, ताकि आप भी इस तरीके से अपना perfect simple सा analyze कर पाएं, अभी तक आपने telegram channel को join नहीं किया है, तो वीडियो के discussion में आपको हमारे telegram channel का link मिल जागा है, जो की एकदम free of cost है, और हाँ friends, हमारा सिर्फ एक ही telegram channel है, जिसका link आपको video description में मिल जागा, subscriber की एगर बात करें, 11,240 subscriber आज की date में आपको देखने को मिलेंगे, हमारे नाम से कुछ fact telegram channel भी बने है, ठीके तो आपको बता दें, हम किसी भी प्रकार का कोई भी call tips नहीं देते, ना ही किसी से कोई भी पैसा लेते हैं, ठीके ध्यान रखिएगा, अगर कोई आप से पैसा ले रहा है, या फिर कोई call tips दे रहा है हमारे नाम से, तो वो fact है, ठीके, आपने join कर रहा है, तो तुरंट उस channel से remove हो जाईए, चलिए अब हम समझते हैं traders, आज हमें क्या setup दिख रहा है, तो दिखो, जैसे मैं अभी आप से बात कर रहा था, हमें एक अच्छा सा resistance area दिखाई दे रहा, तो friends, अभी marketing resistance पर ही खड़ा हुआ है, यह हमें बहुत अच्छा सा एक resistance area दिखाई दे रहा, जिसको market ने multiple time resistance लिया है, resistance लिया, resistance लिया, resistance लिया, और दिखो, यहीं से market ने rejection करना भी start कर दिया है, अब बात करते हैं support area, कौन सा support है, तो support के लिए यहाँ पे हम देखेंगे, यह मुझे एक minor सा, यहाँ पे support area दिखाई दे रहा है, ऐसा करके हम इसको मार करेंगे, यह वाला मैंने area क्यों लिया है, वो भी मैं आपके साथ अभी share करने वाला हूँ, तो ध्यान से दिखो friends, अभी market इस range के अंदर फसा हुआ है, multiple time support and resistance ले रहा है, resistance लिया, support लिया, again resistance support, again resistance, दिखो resistance लेने के बाद, यहाँ से fall करना start किया है, अभी इस range के अंदर फसा हुआ है, यहाँ पर goal, किके sideways जैसा आपको यहाँ पर नज़र आएगा, तो जैसे ही इस range का breakout या फिर breakdown होता है, तभी हमें एक काफी अच्छा up move या फिर down move देखने को मिल सकता है, अगर इसका breakout करता है, ज्यान से देखिए, अगर इस resistance का breakout करता है, रिटेस्ट करने आता, फिर एक अच्छा move हमें यहाँ पर अप move देखने को मिल सकता है, इसी के साथ यहाँ पर अगर यह support को breakdown करता है, फिर यहाँ से downfall वगेरा भी कर सकता है, मैं आपको यहाँ से resistance area दिखाना चाहूँगा, लेबिल से दिखाना चाहूँगा, रिजिस्टेंस लेबिल की बात करें, 2018.487 और 2017.037 का यह हमें एक resistance दिखाई दे रहा है, बात करते हैं friends support की, मैं इसको थोड़ा और इस तरीके से कर लेता हूँ, यह support हमारा, अब यह हमारा थोड़ा area बड़ा हो जाता, यह हमारा mark हो जाता है, लेबिल के बात करें, 2011.67 और 2008.442 का यह हमारा एक support area है, और देख सकते हैं अब, यहां से market ने resistance लिया, negative यहां पर शो किया, देखो, bearish candle यहां पर बनाना इस्टार्ट किया है, तो देखते हैं market अगर इस level के आसपास आता है, support लेता है, तो फिर यहां से हो सकता है, मैं भी एक high लगाता हुआ, हमें देखने को मिले, हमें लेकिन ध्यान देना है, यहां पर फ्रेंस, एक चीच का ध्यान देना है, अभी gold का trend एक uptrend है, क्या है, gold का एक uptrend चल रहा है, ठीके, हमें trend के साथ ही, हमें अपनी trade को प्लान करना चाहिए, gold का जो trend है, वो uptrend है, market continue higher high, higher low, higher high, बनाता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, ठीके, जो भी अपोर्चुटी यहां पर देखना चाहिए, हमें एक buying की अपोर्चुटी देखना चाहिए, क्योंकि अभी जो trend है, वो bullish है, ठीके, तो ऐसा करके, फिलहाल में हमें एक support resistance दिखाई दे रहा है, इसके अलाबा कोई extra confirmation यहां पर हमें कुछ ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि अभी range के अंदर market फसव हुआ है, ठीके, तो हमें bait करना चाहिए, यहां पर आप देख लीजेगा, आपको जैसी कोई support अपोर्ट शुटी देखे, तो फिर यहां तक का आप support का target बना सकते हैं, और support से अगर आपको कोई buy का setup दिखाई दे, तो फिर आप यहां से resistance का अपना target प्लान कर सकते हैं, ठीके, तो इस तरीके से Tadus, मार किया है, इस image को मैं आपके साथ just अभी telegram channel पर भी share कर दूँगा, ताकि आप भी इस तरीके से अपना perfect support और resistance areas मार कर पाएं, वीडियो पसंद आई, लाइक करिएगा, चैनल प्रेंटों सब्सक्राइब कर लीजेगा, साथ में बेल आइकन वेट कर लीजेगा, ताकि ऐसे ही knowledge बाल वीडियो के notification आपको आगे मिलते रहे, तो मिलते हैं, नई वीडियो में तब तक के लिए, बाबाई,